ऑलराइट, सो video शुरू करने से पहले मैं आपको कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा for your PPR. I know कि कितना रिलीफ मिला होगा, बट अभी कुछ स्टेप्स बाकी है, so without wasting any time शुरू करते हैं। सो, जब आपकी passport request आई होगी तो आपको कुछ ऐसे विंडो दिखेगी, आपके पास एक दो मैसेजेस आए होंगे, एक ओरिजिनल passport request और एक कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर। सो आपको फटाफट ओरिजिनल पासपोर्ट लेटर download कर लेना है, passport request पर क्लिक कर देना है, आपकी फाइल download हो जाएगी यहाँ पे। सो, अभी आपको क्रॉस कर देना है। सो, आपका नेक्स्ट स्टेप है, है passport submission Form भरना। ये काफ़ी आसान है, इसमें कोई डिफ़िकल्टी नहीं होगी आपको। मैं फटाफट दिखा देता हूँ। आपको सबसे पहले सेलेक्ट करनी है S P which is study permit temporary residence के लिए। Did you enroll for biometrics? Yes I did. And कहाँ पे हुआ था? न्यू दिल्ली में हुआ था। पिन कोड अपना डाल दो, जो भी आपको pin code check if available, mostly I guess सबके में अवेलेबल होगा। आपने अपना एड्रेस डालना है, जो भी आपका एड्रेस है, सिटी, स्टेट, पिन कोड वही आप बाद में चेंज नहीं कर सकते हो। Same address will be considered for drop of the courier too. आपने अपना फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, application number S three zero four something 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 something. फिर आपने फटाफट अपनी ईमेल आईडी डालनी है। Um, आप अपना नंबर डाल दीजिए इसके अंदर, सेकंड पे आप अपनी मम्मी का नंबर डाल दीजिए। एंड uh, अगर आप ये पेड सर्विस लेना चाहते हो तो आप इस पर येस कर दो। uh, मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूँगा कि आप ये ले लो। तो मेरे ख्याल से डेढ़ सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्जेस है, बट आपके पास बीच बीच में मैसेजेस आते रहेंगे। और अगर आपने प्रीमियम लॉन्च सर्विस ली थी ड्यूरिंग द बायोमेट्रिक्स, तो इस पर येस कर देना है। जो आपकी रिसीट होगी लंबी सी, उसके अंदर ये होगा Tracking नंबर, वहाँ पे टू से शुरू होगा, काफ़ी लंबा होगा, आ, वो फटाफट डाल देना है। फिर जो उसकी रिसीट है उसको स्कैन कर लो आप किसी भी डॉक ऐप से या फिर कैम स्कैन जो भी ऐप्स है, और दो या तीन पेजेस में डिस्ट्रीब्यूट करके भी आप उसे अपलोड कर सकते हो, या फिर सिंगल पेज में भी आप कर सकते हो। पीडीएफ अपलोड कर दिया आपने और अपना यहाँ पर PPR अपलोड करना है, और फिर जो भी ये कैप्चा कोड है ये इंसर्ट करके I acknowledge terms and conditions पे क्लिक करके आपने सबमिट कर देना है। सबमिट करने के आप कुछ देर बाद ही आपको मेल आ जाएगा। आपको बट वेट करना है पेमेंट लिंक के लिए, जो कि मैंने जैसे कि मेरा थर्टीन दिसंबर को PPR आया था, बट और मैंने रात को दस बजे ही Form रेज कर दिया था। सो सो थर्टीन दिसंबर को रात को मैंने जब सबमिशन Form किया, उसके नेक्स्ट डे ही मेरे को दोपहर में एक सोलह पे ही Uh, मेरे को पेमेंट आईडी आ गई थी और मैंने जस्ट तभी के तभी पेमेंट कर दी थी। और uh, यहाँ पे आपका लिंक होगा and you can see the it is only valid for twelve hours. मैंने एक्चुअली एक थर्टी मिनट्स के अंदर ही अंदर पेमेंट कर दी थी क्योंकि दोपहर में मैं ऑनलाइन था। एंड uh, जैसे ही आप कंप्लीट करोगे इसे बाद आपका ए डब्ल्यू बी नंबर आ जाएगा, which is राइट here जो भी आपका होगा, ये मैंने अपना हाइड किया हुआ है। एंड uh, आप जैसा कि देख सकते हो, मेरे को उसी दिन शाम को साढ़े पाँच बजे ये मेल आ गया था। मैंने एक्चुअली एक मेल कर दी थी इन्हें रिक्वेस्ट के लिए, बट मेरे ख्याल से उसका कुछ काम नहीं था। Um, इस मेल के आने के बाद आप समझ लो कि नेक्स्ट डे दोपहर के चार बजे तक आपका पासपोर्ट पिक करने आ जाएगा। आ, फिर उसके बाद आपको जैसी जैसे ही आपके पास ये आ, मेल आ जाए ए डब्ल्यू बी नंबर, फिर उसके बाद आपके पास दो इन्होंने पीडीएफ अटैच करी होगी अपनी मेल में, ये आपने फिल करनी है। Your application name, your your name, your last name, जो भी ईमेल आईडी है, अपना एड्रेस डाला इधर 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 फलान ढमकाना, ये आपने थर्ड वाला छोड़ देना है। और आपने अगर एसएमएस सर्विस ली थी तो येस कर दो और जो भी नंबर है वो डाल दो। आए यहाँ पे अपना नाम डाल देना, हैव रिक्वेस्टेड. फिर इसको प्रिंट करने के बाद आप सिग्नेचर कर सकते हो और यहाँ पे अपनी प्लेस भी डाल सकते हो, आपकी मर्जी। आप ये आ, अपना ऑनलाइन फिल करना चाहते हो तो ऑनलाइन भी फिल कर सकते हो। उसके लिए आपको एक सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होगी जो मैं आपको दिखा सकता हूँ अभी थोड़ी देर में, वीडियो के एंड में दिखा दूंगा मैं आपको। और जो सेकंड Form होगा वो है consent form. So consent form में आपने फर्स्ट पेज पे कुछ नहीं करना है। सेकंड पेज पे आपने जो भी आपका पासपोर्ट पे नाम, एड्रेस, टेलीफोन नंबर, जो भी आपका पर्सनल है, ईमेल आईडी, ये मैंने प्रिंट करने के बाद साइन किया था। डेट जो भी आज की डेट है, कल की डेट है, कुछ भी कर सकते हो आप, यूँ नहीं है कि वैसे तो दस दिन बाद ही कर दोगे। साइन डेट यहाँ पे न्यू दिल्ली और इंडिया कर दिया आपने। ये वाला थर्ड वाला पेज खाली छोड़ देना, ये आपके लिए नहीं है। ये वही है, अगर आप कोई एजेंट वगैरह से करवाते हो तो वैसे भी एजेंट आपको ये करवाने के लिए नहीं देंगे। फिर आपने फोर्थ में यहाँ पे नेम, सिग्नेचर और डेट लिखनी है, ये वाला खाली छोड़ना है। ये है for applicants not wishing to provide biometric, but आपने बायोमेट्रिक देनी ही है, सो ये करना है। उसके बाद आप दोनों पेजेस को प्रिंट कर दो। सो अब आपने दोनों प्रिंट आउट कर दिए हैं और आपने फिल कर दिए हैं। आपको ये दोनों अटैच करके डालने हैं उसके अंदर, और आपने अपना एक PPR का प्रिंट आउट ले लेना है जो सिंगल पेज का होगा, और एक अपना पासपोर्ट। आपको कोई प्रीमियम रिसीट डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन्ड है कि आप विद प्रीमियम लॉन्च हो, तो उन्हें घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। फिर अगर आपको track करना है अपनी, अपना स्टेटस तो आप ये देख सकते हो, मैंने ब्लू डार्ट की वेबसाइट है, मैं ये डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो आपने यहाँ पे अपना एयरवे बिल नंबर यहाँ पे डालना है, गो पे क्लिक करोगे यहाँ पे शिपमेंट डिटेल्स आ जाएगी। मैं आपको पूरी शेयर कर देता हूँ। फोर्टीन्थ को ही मैंने पेमेंट कर दी थी और फिफ्टींथ को ही नेक्स्ट डे पिकअप करने आ गए थे। वैसे जनरली इनके में लिखा होता है कि फोर टू टेन के बीच में आएंगे शाम को। सो मेरे को चार बजे ही पिकअप कर लिया था उसने और फोर फोर्टी सिक्स पे उसका, उसने जहाँ पे भी अपना शिपमेंट पे देना था वो हो गया था। फिर उसके बाद प्रोसेस शुरू हो जाता है। फिर फिफ्टींथ को मतलब शाम को लेके गया और उसने मेरे को बोला कि बारह बजे तक पहुँच जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हो दस बजे वो पहुँच गया था। मेरे पास प्रॉपर मेल्स आ रही थी उस चीज़ की, आपके पास नोटिफिकेशन आती रहेंगी क्या सीन है, क्या चल रहा है, कहाँ पहुँचा, आपके पास Tracking आईडी आ जाएगी। जनरली आपको एक वीक लगेगा जिस दिन आपका पिकअप होता है उसके। सो, आज है बाईस तारीख, आई होप आज मेरे को रिसीव हो जाएगा। एंड uh, जो मेरे को फाइनल मेल आया था वो था the decision envelope of application tracking ID has has been courier from this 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 और A W B number provided to track shipment. यहाँ पे आपको मेरे ख्याल से ए डब्ल्यू बी नंबर वापस नहीं मिलेगा। सो, आपने क्या करना है, जो आपकी Tracking नंबर है उसको यहीं पे वापस जाके यहाँ पे रेफरेंस नंबर पे क्लिक करना है और ये डाल देना है। गो करोगे आपका पूरा आ जाएगा यहाँ पे बिल, बिल नंबर के साथ। तो जैसा कि आप देख सकते हो, आपने मैसेज में देखा कि इक्कीस तारीख को ग्यारह बजे का था। सो, अब इक्कीस को ये निकला है और यहाँ पे पहुँच गया है दस बजे। I hope इतने मेरी वीडियो ख़त्म होएगी, मेरे पास कुरियर होगा। ऑलराइट, सो कुरियर Form कुछ ऐसा दिखेगा। आपको ये सॉफ्टवेयर की ज़रूरत है, uh, इसके बिना आप डायरेक्ट फिल नहीं कर सकते, वरना आपको प्रिंट करना पड़ेगा। सो, जैसे कि मैंने आपको कहा था फर्स्ट लिंक खाली छोड़ देना है। यहाँ पे आप फिर आ, आ, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन होगा फिल एंड साइन का, उस पर क्लिक करोगे सेलेक्टेड आ जाएगा। आप अपना नाम डाल सकते हो, अपना एड्रेस डाल सकते हो, पूरे प्रॉपर Form में होगा यहाँ पे। सो आप ऐसे कर सकते हो। बस सिग्नेचर है कि आप प्रिंट करने के बाद कर लेना, सच कोई इशू नहीं है। And when it comes to the second one which is S M S, तो मैं वो भी दिखा देता हूँ आपको। तो जो सेकंड है वो है courier and S M S form request. So इसमें भी आपको फिल एंड साइन पे जाना है, ओके uh, कर देना कोई भी एरर आए तो। यहाँ पे एक आप बड़ी आपको प्रॉब्लम होगी कि आपको ऐसे लिखना पड़ेगा, एक लेटर इधर, फिर एक इधर, फिर एक इधर, थोड़ा सा अनइवन दिखेगा। आपकी मर्जी है कि आप कैसे भी करना चाहते हो। फिर उसके बाद अगर आपके पास टाइम है तो आप वैसे यूँ भी कर सकते हो कि इसको ड्रैग करके आपने सही पोजीशन में कर दिया, और वही है जो भी आपको डेट लिखनी है आप लिख दो। um, ये आपने इग्नोर करना है। यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट नंबर डाल के यहाँ पे अपना नाम लिखना है और बस, और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। प्लेस में मैंने जैसे न्यू दिल्ली डाल दिया, मैंने इंडिया नहीं डाला था, कोई इशू नहीं है। सिग्नेचर वही है, मैंने प्रिंट करके करा था। और अगर आपका कोई लास्ट नेम नहीं है तो आपको लास्ट नेम डालने की ज़रूरत नहीं है, कोई इशू नहीं आएगा। मेरा भी लास्ट नेम नहीं है, सो सिर्फ अपना फर्स्ट नेम डाल देना, there will be no problem. Alright, that's the end of this video. Thank you for watching.